तो गाइज लास्ट वीडियो में हमने बनाया था ये है फुटर, इसको हमने कंप्लीट किया था। इसमें हमने ऐड की थी फंक्शनैलिटीज javascript के थ्रू, जो कि थी जब हम क्लिक करते हैं तो ये शो करता है और हाइड करता है। ये हमने ऐड की थी javascript के थ्रू। और आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे हेड फुटर को और आगे कंप्लीट करेंगे। मतलब कि हमने लास्ट वीडियो में यहाँ तक पूरा कवर कर लिया है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे ये हिस्सा, ये जो पार्ट है फुटर का, ये वाला पार्ट आज की हम कवर करेंगे। तो चलिए कोड करते हैं। ये रहा हमारा विजुअल स्टूडियो कोड, इसको ज़रा रिफ्रेश कर लेते हैं। ये हमारा विजुअल स्टूडियो कोड और यहाँ पे हम ओपन करेंगे अपनी HTML file. HTML file open हो रही है और इसमें थोड़ा टाइम लग रहा है। तो ये हमारी HTML file open हो चुकी है। ये जो हमारा फुटर एलिमेंट है, आप देख सकते हो ये फुटर एलिमेंट, इसके अंदर एक डिव है फुटर ऑप्ट के नाम से, तो इसको रैप कर लो। और इसके बाद ये फुटर ऑप्ट वो है जो हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट किया है विद javascript इंटरैक्टिविटी और functionality you can say. So आज की इस वीडियो में हम बना रहे हैं जो रेस्ट ऑफ the part है फुटर का वो। तो उसके लिए हम करेंगे एक डिव बनाएंगे जिसकी क्लास होगी फुटर ऑप्ट 2, ठीक है, फुटर ऑप्ट 2। इसके अंदर क्या है देखो, सबसे पहले तो मैं कि ये डिव जो है ये पूरा डिव है फुटर ऑप्ट 2, ये जो पूरा डिव है, ठीक है। इसके अंदर हम एक डिव बनाएंगे सोशल के नाम से, जिसके अंदर ये चार आइकन्स होंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा डिव बनाएंगे जो कि होगा कॉपी डेस्क के नाम का डिव, जिसके अंदर ये एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है। और थर्ड वन डिव होगा जिसके अंदर ये आएगा कॉपीराइट, एक थर्ड डिव होगा कॉपीराइट जिसके अंदर ये तीनों एलिमेंट्स आएंगे। तो सबसे पहले हम फुटर ऑप्ट 2 डिव के अंदर सबसे पहले ये वाला डिव बनाते हैं जिसमें होंगे ये सारे आइकन्स, ठीक है। तो चलो फिर आ जाओ अपने coding पे। तो डिव बनाएंगे हम सोशल के नाम से, इसके अंदर एक एंकर टैग लेंगे, इसको एक डेड लिंक देंगे और इसके अंदर इमेज ऐड करेंगे जिसको सोर्स होगा इमेजेस के फोल्डर में। इमेजेस में जाके इमेज लेंगे हम स्पॉटिफाई की, ठीक है। और इसको क्योंकि ये आइकन है तो हम इसको क्लास देंगे आइकन, आपको पता होगा, ठीक है। अब इसको कॉपी पेस्ट कर लेंगे एंकर टैग से और पेस्ट करेंगे इसको। यहाँ पे इसका नाम चेंज कर देंगे, इमेजेस में जो इमेज है उसका नाम रखेंगे फेसबुक नाम दे देंगे। यहाँ पे फेसबुक का लोगो आ जाएगा। इसके बाद इसको चेंज करके पिंटरेस्ट का नाम देंगे, यहाँ पे पिंटरेस्ट का लोगो आ जाएगा। और इसके नीचे फिर से पेस्ट करके यहाँ पे हम चेंज कर देंगे इसको यूट्यूब से, तो यहाँ पे हमारा यूट्यूब का लोगो आ जाएगा, ठीक है। हम देखते हैं ज़रा हमारे सोशल आइकन्स आए हैं या नहीं, ज़रा चेक कर लेते हैं। तो ये देखो, ये नीचे हमारे जो है आइकन्स शो हो रहे हैं, ये चार आइकन्स है हमारे शो हो रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद एक डिव तो हमारा रेडी हो गया, सोशल वाला डिव रेडी करेंगे ये वाला डिव, ठीक है। इस डिव को रेडी करने के लिए सोशल वाले डिव के नीचे एक और डिव बनाएंगे जिसकी क्लास होगी कॉपी डेस्क, ठीक है। इसके अंदर होगा एंकर टैग जिसके पास होगा डेड लिंक और यहाँ पे लिखेंगे हम प्राइवेसी नोटिस, ठीक है। इसी को कॉपी पेस्ट करेंगे, Ctrl C and Ctrl V, और इसके अंदर का जो एलिमेंट जो कंटेंट है उसको चेंज कर देंगे फटाफट से। तो यहाँ लिखेंगे टर्म्स ऑफ यूज, अगेन जाके पेस्ट करेंगे, फिर से इसका कंटेंट जो है चेंज करेंगे फटाफट से और यहाँ लिख देंगे do not share my personal information, ठीक है। ऐसे ही दो और एलिमेंट लेंगे, तो हम बस कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसको सेव कर देंगे। तो यहाँ ज़रा चेक करते हैं हमारे कैसा दिख रहा है। तो ये आ गया हमारा ये वाला डिव भी। अब ये वाला डिव बनाएंगे हम, तो चलो इसके लिए क्या करेंगे, फिर से इसको रैप कर देते हैं, कॉपी डेस्क डिव को जो है रैप कर देते हैं। अब इसके बाद थर्ड डिव बनाएंगे जिसकी क्लास होगी कॉपीराइट, ठीक है, इसके अंदर हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो इसको H5 element मतलब हेडिंग एलिमेंट यूज़ करेंगे, मतलब फॉन्ट साइज छोटा होगा और ये हेडिंग होगी। तो इसमें लिखेंगे एंड कॉपी और कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये चीज़ क्या होता है, ये जो होता है ना, इसका इस्तेमाल होता है इस वाले आइकन के लिए। ये जो आपको सी वाला आइकन दिख रहा है ना कॉपी का, इस वाले आइकन के लिए होता है इसका इस्तेमाल HTML में, ठीक है। अब इसके बाद हम लिख देते हैं 2023 Starbucks coffee company all it's reserved by Developer Dude, क्योंकि ये हम बना रहे हैं तो सारे राइट्स हमारे पास होने चाहिए, है ना। तो यहाँ पे आप चेक करो, हमने वो लिखा था ना, उसके बदले यहाँ पे सी आइकन आ गया है, ये देखो, ठीक है। तो तीनों चीज़ें हमने ऐड कर ली हैं HTML के थ्रू। अब इनको ज़रा स्टाइल करते हैं CSS में जाके। तो चलो ज़रा CSS open कर लेते हैं, CSS file open कर लेते हैं अपनी। व्यू में जाएंगे, एडिटर लेआउट में स्प्लिट राइट करेंगे, जहाँ पे हम अपने फुटर ऑफ 2 के लिए CSS लिखेंगे और इसको स्टाइल करेंगे। ये तो है किसके लिए है, ये स्मार्टफोन के लिए। इसको रैप कर देते हैं जो कि हमारा कोड जो है क्लीन दिखे, ठीक है। ओके, सो अब हम इस वीडियो में इसको हम स्टाइल करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, ये फुटर ऑप्ट 2 ये वाला एलिमेंट है, इसको टारगेट करेंगे हम इसमें फुटर ऑप्ट 2। इसको हम देंगे पैडिंग, पैडिंग होगी 40 पिक्सल टॉप से और लेफ्ट राइट से होगी 50 पिक्सल, थोड़ी स्पेस दे रहे हैं। तो देखो एक बार आप कितनी स्पेस मिल गई इसको, 40 टॉप से एंड लेफ्ट एंड राइट से 50 पिक्सल्स। अब हम टारगेट करेंगे इसमें फुटर ऑप्ट 2 में सोशल वाले डिव को, जो हमारा फर्स्ट डिव है इसका, ये सोशल वाला डिव, इसको हम देंगे मार्जिन left 5 pixel। अभी मार्जिन लेफ्ट 5 पिक्सल क्या है, देखो जब हम 5 पिक्सल पैडिंग देते हैं तो जो एलिमेंट होता है वो इस तरफ हो जाता है, और -5 पिक्सल का पैडिंग मार्जिन देने का मतलब है कि माइनस में जाएगा, मतलब कि इस तरफ आने की बजाय वो आइटम जो है उस तरफ को जाएगा, अपोजिट जाएगा। तो जब हमने -5 पिक्सल दी तो ये अपोजिट साइड हो गया, ये 5 पिक्सल, ठीक है। और ये हमने क्यों किया अभी आप समझ जाओगे, देखते जाओ बस आप। तो अब यहाँ पे हम करेंगे टारगेट सोशल के जो आइकन्स हैं उनको। तो देखते हैं ज़रा, डॉट फुटर ऑप्ट टू और सोशल के जो आइकन क्लास वाले एलिमेंट है उनको टारगेट कर रहे हैं हम। इनकी जो विड्थ है वो होनी चाहिए 40 पिक्सल्स और पैडिंग देंगे हम इनके बीच में 5 पिक्सल्स की। मार्जिन जो है बॉटम से 30 पिक्सल होना चाहिए और ओपेसिटी जो है थोड़ा लाइट कर देंगे हम ज़रा 0.9। एंड बॉर्डर रेडियस का इस्तेमाल क्यों होता है, मैं आप सर्कल बनाने के लिए बॉर्डर रेडियस का इस्तेमाल होता है। एक बारी मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा, ये ऑलरेडी सर्कल है बट अभी मैं आपको बताऊंगा ये ऐसा क्यों मैंने बॉर्डर रेडियस 50% दिया है। तो देखो हमारे आइकन कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं। अब जो है हमारा इसमें देंगे हम ट्रांजिशन, क्योंकि इसके अंदर हमें एक इफेक्ट भी ऐड करना है जो कि जब हम इसके ऊपर होवर करेंगे तो वो इफेक्ट शो होना चाहिए। उस इफेक्ट के लिए क्या करना होगा, आप लिखेंगे हम footer opt two dot social dot icon and then hover। जब भी हम इसके ऊपर होवर करेंगे तो क्या होना चाहिए, बैकग्राउंड कलर जो है इसका वो चेंज होगा, RGBA grey लेंगे, ग्रे कलर होगा इसका 128128 एंड ओपेसिटी कितनी होगी 0.281, ठीक है। इसको सेव कर दे। आप देखो ज़रा, अब जब हम इसके ऊपर होवर करेंगे तो देखो ये सर्कल आ रहा है इसके पीछे बैकग्राउंड में, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है, ये आता है। इसके लिए हमने बॉर्डर रेडियस 50% दिया था। अगर मैं इसको बॉर्डर रेडियस को रिमूव कर देता हूँ, देखो सेव करेंगे आप देखो ये स्क्वायर शेप में आ रहा है पीछे, है ना, इसलिए मैंने दिया था बॉर्डर रेडियस 50%। इसको देते हैं 50% इसलिए देते हैं सर्कल बनाने के लिए। सोशल डिव तो कंप्लीट हो गया हमारा, स्टाइलिंग इसकी कंप्लीट हो गई है। अब टारगेट करेंगे हम कॉपी डेस्क डिव को। इसके लिए क्या करेंगे, हम लिखेंगे डॉट फुटर ऑफ टू और इसके अंदर डॉट कॉपी डेस्क डिव और इसके अंदर हम टारगेट करेंगे ए को, जो एंकर टैग्स है। मतलब कॉपी डेस्क डिव में है ही क्या, एंकर टैग्स ही तो हैं। अब इनको टारगेट करेंगे और इनका कलर करेंगे सबसे पहले जो है एंकर टैग बाय डिफ़ॉल्ट, तो इनको ज़रा ब्लैक कर देंगे, उसके लिए ब्लैक कलर लेंगे हम और डिस्प्ले कर देंगे डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक। देखो अभी ये किस तरीके से दिख रहा है, कलर चेंज हो गया इसका। और पैडिंग इनको राइट में देंगे हम 20 पिक्सल्स की और बॉर्डर मार्जिन बॉटम देंगे 20 पिक्सल। तो देखिए किस तरीके का दिखेगा, ये देखो कुछ ये इस तरीके का दिखेगा। इसमें हमारा देखो ऐसा दिख रहा है और इसमें हमारा अभी इस टाइप का दिख रहा है। अब ज़रा इसको हम बॉर्डर देंगे, border right 2 pixel solid grey, save कर देंगे। देखो ये किस तरीके का दिख रहा है। अभी भी ये कुछ ज़्यादा अच्छा दिख नहीं रहा है, तो चलो स्टाइल कर तो रहे हैं हम, स्टाइल करेंगे इसको। तो ये देखो जब हमने इसको बॉर्डर राइट प्रॉपर्टी दी है तो इसमें इसका बॉर्डर ये आ रहा है, इस वाले एलिमेंट का बॉर्डर यहाँ आ रहा है, इस वाले एलिमेंट का बॉर्डर ये रहा, और इसका एलिमेंट यहाँ है, इसका एलिमेंट यहाँ है। जबकि हमारे इस वाले फुटर में इस वाले का बॉर्डर तो है ही नहीं, ना ही यहाँ पे इस वाले का है। अगर हम ये प्रॉपर्टी चेंज करके राइट टू लेफ्ट कर देते हैं तो भी देखो आप, सेव करते हैं इसको हम, तो भी आप देखो जब हम लेफ्ट दे देते हैं तो इसका बॉर्डर जो है यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, और इसमें देखो इसमें यहाँ पे कोई बॉर्डर नहीं है। तो अब इस सिचुएशन में हम क्या करें? इस सिचुएशन में CSS ने हमें दी है एक नई चीज़ जो कि हम आपको बताएंगे। ऑब्वियसली यहाँ पे हम आपको बताने के लिए बैठे हैं। तो देखो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे dot footer op two dot copy dash a, same as it is, कि एंकर टैग को टारगेट कर रहे हैं, लेकिन इसी एंकर टैग के साथ हम लिखेंगे not first child, not first child. अब इसका क्या मतलब है, इतने का इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आप एंकर टैग को टारगेट कीजिए, ठीक है, आप एंकर टैग को टारगेट करो, लेकिन इसके फर्स्ट चाइल्ड को टारगेट मत करना। ये है इसका मतलब। मतलब कि आप जो है ये सारे एंकर टैग को टारगेट कर रहे हैं, लेकिन इसके फर्स्ट चाइल्ड को टारगेट नहीं करेंगे, इसको छोड़ के इन सभी को टारगेट करना, इसका ये मतलब होता है, ठीक है। तो अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पे हम लिखेंगे पैडिंग जो है लेफ्ट होनी चाहिए 30 पिक्सल्स। ये देखो अब जो भी प्रॉपर्टी है 30 पिक्सल की वो इन एलिमेंट्स पे लगी है, इस पे, इस पे, इस पे और इस पे, बट इस वाले एलिमेंट पे कोई ये वाली प्रॉपर्टी नहीं लगी है। सेम here अब हम लिखेंगे कि जो है हमें बॉर्डर चाहिए लेफ्ट से 2 पिक्सल सॉलिड, और कलर हम लिख देंगे RGBA 0 0 and 0, और ओपेसिटी देंगे हम इसको 534, ठीक है। इसको हम सेव कर लेते हैं और यहाँ पे आपको दिखेगा बॉर्डर, बॉर्डर लेफ्ट दिया है तो इसका बॉर्डर लेफ्ट ये रहा, इस वाले का आएगा नहीं क्योंकि ये वाली चीज़ हमने इस वाले एलिमेंट को हमने टारगेट किया ही नहीं है। तो इस वाले का बॉर्डर यहाँ है, इस वाले का बॉर्डर ये रहा, इसका बॉर्डर ये रहा और इसका बॉर्डर ये रहा। तो ये चीज़ हमने कंप्लीट कर लिया है, लेकिन अभी तक हमने इसमें वो इफेक्ट तो लगाया ही नहीं जो हम होवर करने पे इस पर देखो अंडरलाइन आ रही है। तो अब ये अंडरलाइन कैसे आएगी, इसके लिए हम यहाँ लिखेंगे कोड, जो कि होगा footer opt dot copy dash anchor tag hover। जब हम इस पर होवर करेंगे तो टेक्स्ट डेकोरेशन जो है क्या होनी चाहिए, अंडरलाइन। सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद हम देखेंगे कि जब हम इसके ऊपर होवर करते हैं तो अंडरलाइन आ रही है। ठीक है, तो हमारे ये दो डिव कंप्लीट हो गए। अब बारी है इस वाले डिव की। इसमें ज़्यादा कुछ खास हमें करना नहीं है, ये तो पहले से ही डेकोरेटेड है, स्टाइल्ड है। इसमें हमें बस लिखना है फुटर ऑफ टू और टारगेट करना है कॉपीराइट डिव को, और यहाँ पे हम लिखेंगे मार्जिन टॉप। टॉप से हमें मार्जिन चाहिए 20 पिक्सल, जो कि थोड़ी स्पेस देगा इस वाले डिव को। और इसका कलर थोड़ा लाइट कर देते हैं, तो कलर देंगे हम इसको RGBA and 0 0 0 0.466 की ओपेसिटी, और इसको सेव कर देते हैं। तो देखो ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है। तो हमारा फुटर जो है पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया। फुटर क्या, हमारा पूरा ये लैंडिंग पेज जो है ऊपर से नीचे तक पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है। लेकिन अगर आप देखो तो अभी पेज तो पूरा रिस्पॉन्सिव है, बट ये जो फुटर है ये रिस्पॉन्सिव नहीं है। देखो कितना अजीब सा लग रहा है अभी, ये रिस्पॉन्सिव नहीं है। तो चलो फिर इसको रिस्पॉन्सिव बनाते हैं, कितनी देर लगेगी। ये रहा हमारा नीचे टैबलेट स्क्रीन के लिए CSS code, इसको ज़रा ओपन करते हैं और यहाँ पे हम नीचे चलते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे कुछ code like dot footer opt two। इसकी ज़रा पैडिंग वगैरह कम करते हैं। पैडिंग टॉप से देंगे 40 पिक्सल जो कि ऑलरेडी थी, बट लेफ्ट और राइट से देंगे हम 30 पिक्सल्स। ठीक है, सेव कर लेंगे। स्पेस हमने लेफ्ट राइट से थोड़ी कम कर दी है। फुटर ऑफ टू अगेन, और कॉपी डैश जो ए है, जो एंकर टैग है, उसको टारगेट करेंगे, उसको डिस्प्ले कर देंगे हम एज अ ब्लॉक। पहले इनलाइन ब्लॉक किया था, आपकी बारी ब्लॉक कर दिया। और पैडिंग जो राइट है, जो राइट से पैडिंग है उसको 0 कर देंगे। एक बारी देखते हैं किस तरीके का दिखता है ये। तो देखो ये कुछ इस टाइप का दिखेगा। अब क्या कर रहे हैं हम, अब लिखेंगे डॉट फुटर ऑफ टू। अब टारगेट कर रहे हैं हम सेम वही जो हमने पहले किया था कि हम फर्स्ट चाइल्ड को टारगेट नहीं करेंगे, बाकी के सारे एलिमेंट्स को जो है टारगेट करेंगे एंकर चाइल्ड के। तो यहाँ पे हम करेंगे इसको और इसको प्रॉपर्टी देंगे, पैडिंग जो लेफ्ट से है वो 0 होनी चाहिए और जो बॉर्डर है लेफ्ट से जो हमने दिया था उसको रिमूव कर दो। तो यहाँ पे लिख देंगे बॉर्डर लेफ्ट नन, और ठीक है, तो ये देखो कुछ इस टाइप का दिखेगा। आप देखो ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब थर्ड डिव के लिए क्या करेंगे हम, फुटर ऑफ टू और यहाँ लिखेंगे कॉपीराइट, एक मिनट, कॉपीराइट, और यहाँ पे जो है मार्जिन टॉप जो है 30 पिक्सल कर देंगे। सेव कर लेते हैं। देखो अब ये कितना अच्छा लग रहा है। अब ये हमारा रिस्पॉन्सिव भी हो गया, मोबाइल रिस्पॉन्सिव, स्मार्टफोन स्क्रीन के लिए भी रिस्पॉन्सिव है, टैबलेट स्क्रीन के लिए भी रिस्पॉन्सिव है और लैपटॉप स्क्रीन के लिए भी रिस्पॉन्सिव है। तो हमारा यहाँ जो है लैंडिंग पेज पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। हमने इसकी HTML, CSS, javascript तीनों लैंग्वेज लिख ली हैं। ये पूरा पेज हमने रेडी कर लिया है, फुल्ली रिस्पॉन्सिव पेज है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, आई चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, और वीडियो को लाइक कर दो। अगर कोई इशू है, कोई दिक्कत है तो कमेंट में बता दो। अगर समझ में नहीं आ रहा है या मेरी तरफ से कोई प्रॉब्लम है आपको, तो आप वो कमेंट में बता दो, तो मैं उसको ठीक कर दूंगा। ठीक है, thanks for watching this video.